राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं आपके लिए लिकराई हूँ एकाशी व्रत पारण के समय सुनी जाने वाली तुलसी जी की कता बंधों द्वाशी तिथी के दिन जब भी आप एकाशी व्रत का पारण करते हैं तो तुलसी जी की इस कता को अवश्य सुने तभी आपको एकाशी व्रत के पूरन फल की प्राप्ति होगी बंधों यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी साब से पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै तुलसी माता जरूर लिखें बोलो तुलसी माता की जै हो हमने आपके मुख से तुलसी के पत्र और पुश्व का शूप महातम सुना जो भगवान विश्णू को बहुत ही प्रिया है अब हम आप से तुलसी की पुण्य में कथा को सुनना चाहते हैं व्यास्ची बोले ब्रहामनों पहले सकंद पुरान में मैं जो कुछ बतला आया हूँ वही यहां भी कहता हूँ शतानन मुनी के शिष्य कठोर व्रत का पालन करने वाले थे उन सब ने एक दिन अपने गुरु को प्रणाम करके परम पुन्य और हिट की बात पूछी शिष्यों ने कहा नात ब्रह्म बेताओं में शिष्य आपने पुर्वकाल में ब्रह्मा जी के मुख से तुलसी जी के जिस कथा का श्रवन किया था उसको हम सब सुनना चाहते हैं शता नंजी बोले शिष्य गन तुलसी जी का नाम उच्चारन करने पर ही असुरों का दर्पदलन करने वाले भगवान शिविश्नु प्रसन हो जाते हैं मनुष्य के पाप नश्ठ हो जाते हैं उन्हें अक्षे पुन्य की प्राप्ति होती है जिसके दर्शन मात्र से क्रोड़ों गोदान का फल प्राप्त होता है उस तुलसी का पूजन और वंदन लोग क्यों ना करें कल्यूग में संसार में वे मनुष्य धन्य है जिनके घर में शाल ग्राम शिला का पूजन संपन करने के लिए प्रति दिन तुलसी का व्रिक्ष भूतल पर लहें लहाता रहता है जो कल्यूग में भगवान शिकेश्व की पूजा के लिए प्रित्वी पर तुलसी का व्रिक् अम्राज अपने किंकरों सहित रुष्ठ हो जाए तो भी वे उनका क्या कर सकते हैं तुलसी तुम अम्रिज से उत्पन हुई हो और केशव को सदय ही प्रिये हो कल्यानी मैं भगवान की पूजा के लिए तुम्हारे पत्तों को चुनता हूँ तुम मेरे लिए वर्दाईनी बनो तुम्हारे श्री अंगों से उत्पन होने वाले पत्त्रों और मंजरियों द्वारा मैं सदा ही जिस प्रकार श्री हरी का पूजन कर सकूँ वैसा उपाये करो पवित्रंगी तुलसी तुम कलिमल का नाश करने वाली हो इस भाव के मंत्रों से जो तुलसी दलों को चुनकर उनसे भगवान वासुदेव का पूजन करता है उसकी पूजा का क्रोडो गुनाफल प्राप्त होता है देविश्वरी बड़े बड़े देवता भी तुम्हारे प्रभाव का गायन करते हैं मुनी सिद्ध गंधर्व पताल निवासी साक्षात नागराज शेश संपूरन देवता भी तुम्हारे प्रभाव को नहीं जानते केवल भगवान विश्वी तुम्हारी महिमा को पूरन रूप से जानते हैं जिस समय खीर समुद्र के मंधन का उ प्रभाव हुआ था पुर्वकाल में शी हरी ने तुम्हें अपने मस्तक पधारन किया देवी उस समय शी विश्णु के श्रीर का संपर्ग पाकर तुम परम पवित्र हो गई तुलसी मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ तुम्हारे शी अंग से उत्पन पत्त्रों द्वार जिस प्रकार शी हरी की पुजा कर सकूं ऐसे क्रिपा करूं जिस से मैं निर्विघंता पुर्वक परम गति को प्राप्थ हूँ साक्षात शी कृष्ण ने तुम्हें गोमती तड़ पर लगाया और बढ़ाया था व्रिंदावन में विचरते समय उन्हों ने संपूरन जग और गोपियों के हित के लिए तुलसी का सेवन किया जगत्प्रिया तुलसी पुर्वकाल में वशिष्ट जी के कथन अनुसार शी राम चंद्जी ने राक्षिशों का वद करने के उदेश्य से सर्यू के तक पर तुम्हें लगाया था तुलसी देवी मैं तुम्हें प्रण उन्हें अपने प्यत्म का समागम प्राप्त हुआ पुर्वकाल में हिमालने परवत पर भगवान शंकर की प्राप्ति के लिए पार्वती देवी ने तुम्हें लगाया और अपने अभिष्ट सिद्धी के लिए तुम्हारा सेवन किया तुलसी देवी मैं तुम्हें नमस्का करता हूं संपूरन दिवंगनाओं और किनरों ने भी दूस्वपन का नाश करने के लिए नंदनवन में तुम्हारा सेवन किया था देवी तुम्हें मेरा नमस्कार है धरम अरन्य गया में साक्षात पित्रों ने तुलसी का सेवन किया दंडक अरन्य में भगवान शीरांद ज भक्ति के साथ परम पवित्र तुलसी का व्रिक्ष लगाया लक्षमर और सीता ने भी बड़ी भक्ति के साथ उसे पोसा जिस प्रकार शास्त्रों में गंगा जी को त्रिभुवन व्यापिनी कहा गया है उसी प्रकार तुलसी देवी भी संपूरन चिराचर जगत में ब्रह्म हत्या भी दूर हो जाती है तुलसी के पत्य से टपकता हुआ जल जो अपने सिर पर धारन करता है उसे गंगाशनार और दस गोदान का फल प्राप्त होता है देवी मुझ पर प्रसंद हो वो देविश्वरी हरी प्रिये मुझ पर प्रसंद हो जाओ शीर सागर के प्रसंद मा की कथा को सुनता है भगवान शी विश्णू उसके 32 अप्राप चमा कर देते हैं बाल्ले अवस्था कुमार अवस्था जवाने और बुढ़ापे में जितने पाप किये जाते हैं वे सब तुलसी स्तोत्र के पाठ से नश्ठ हो जाते हैं तुलसी के स्तोत्र से सं नश्ठ होकर भगवान सुक और अभ्यूदे प्रदान करते हैं जिस घर में तुलसी जी की इस कथा को सुना जाता है पढ़ा जाता है उसका कभी अशुप नहीं होता उसका सब मंगल ही होता है किंचित भी अमंगल नहीं होता उसके लिए सदा सुकाल बना रहता है वे घर प कथा को सुनने से मनुष्य के रिदय में भगवान विश्णू के प्रति अविचल भक्ति होती है उसका वैश्णवों से कभी वियोग नहीं होता इतना ही नहीं उसकी बुद्धी कभी अधरम में प्रवित नहीं होती जो द्वाशी की रात्री में जागरन करके तुलसी जी क कि इस कथा का पाठ करता है उसे करोडों तीर्थों के सेवन का फल प्राप्त होता है बोलो विश्णू भगवान की जै कुलसी माता की जै राधे राधे जै श्री कृष्णा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जिरूर करें धन्यवाद